सब्सक्राइब कीजिए Dhyeya IAS चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा Dhyeya IAS टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूँ Dhyeya TV पर। हम बात करेंगे डेली करंट अफेयर्स के एक खास कार्यक्रम जिसका नाम है साप्ताहिक MCQ. इसमें डेली करंट अफेयर्स के जो वीडियो मैं पहुंचाता हूं उसमें कवर किए गए टॉपिक से कुछ MCQ अर्थात मल्टी चॉइस क्वेश्चंस बनाकर आपके सामने प्रस्तुत करता हूं, जिनको सॉल्व करके आप ये चेक कर सकते हैं कि करंट अफेयर्स के टॉपिक पर आपकी पकड़ कितनी मजबूत है, करंट अफेयर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से आप प्रारंभिक परीक्षा के लिए कितना तैयार हैं और साथ ही साथ करंट अफेयर्स और स्टैटिक्स एरिया से किस प्रकार के प्रश्न प्रारंभिक परीक्षा में बन सकते हैं, इसको भी आप समझ सकते हैं और उसके हिसाब से अपनी रणनीति बना सकते हैं। तो आज हम फिर बात करेंगे अपने साप्ताहिक MCQ पर। कुछ प्रश्न मैं आपकी स्क्रीन पर रख रहा हूं, उनको ध्यान से पढ़िएगा और धैर्यपूर्वक जवाब दीजिएगा। पहला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है वह है, चपेरे वायरस के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कर कूट का आपको चयन करना। पहला कथन, इस वायरस का मूल स्थान चपेरे बेसिन क्षेत्र है। दूसरा, यह एरिना वायरस फैमिली का वायरस है। तीसरा कथन है, इसके लक्षण इबोला बीमारी की तरह होते हैं। उपयुक्त कथनों में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है, ये आपको बताना है। कथन भी दिए गए हैं, कूट भी आपके स्क्रीन पर हैं। अब आपको बताना है कि कौन सा विकल्प आप आंसर के रूप में ऑप्ट करेंगे। तो देख के एक एक करके अगर हम कथनों पर विचार करें तो इस वायरस का मूल स्थान चपेरे बेसिन क्षेत्र है, बिल्कुल सही है। मैंने आपको बताया था कि जो बोलीविया है, बोलीविया का जो पूर्वी क्षेत्र है अर्थात उसका जो पूर्वी भाग है वहाँ पर एक चपेरी नदी प्रवाहित होती है और उस जो नदी प्रवाहित होती है उसी को हम जानते हैं चपेरे बेसिन, और उसी बेसिन में इस वायरस को पहले पता किया गया, इसके देखे गए केसेस, और वर्तमान समय में उसी एरिया को सबसे ज़्यादा संवेदनशील माना जा रहा है। तो इसीलिए इसका जो मूल स्थान है वो चपेरे बेसिन क्षेत्र है, तो ये बिल्कुल सही है। दूसरा, यह एरिना वायरस फैमिली का वायरस है, ये भी बिल्कुल सही है और इसी फैमिली से संबंधित है इबोला बीमारी, और इबोला के जो लक्षण होते हैं वह इसी की तरह होते हैं। तो इस तरह से तीनों कथन क्या हैं, सही हैं। और हमें क्या करना था, उपरोक्त कथनों में से सही कथनों के कूट का चयन करना था। हमें पता चला कि एक दो तीन तीनों कथन सही हैं, इसलिए आंसर हमारा होगा ए। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं जो कि आपके स्क्रीन पर है और वो भी है चपेरे वायरस के संदर्भ में। चपेरे वायरस के लक्षण हैं कौन-कौन से, आपको बताना है।
पहला ये ऑप्शन है इसमें तेज बुखार, दूसरा आंतरिक रक्तस्राव अर्थात इंटरनल ब्लीडिंग, दूसरा तीसरा है उल्टी का आना, पेट दर्द और मसूड़े से खून निकलने की समस्या। अब आपको बताना है कि कूट कौन सा आप ऑप्ट करेंगे। आपके पास जो विकल्प है ए बी सी डी वो लिखे हुए हैं, तो आप इसमें से बता सकते हैं कि कौन सा आप आंसर ऑप्ट करना चाहते हैं। तो देखिए आपके पास है एक विकल्प है कि सभी को आप सही मानेंगे, दूसरे और तीसरा और चौथा भी विकल्प आपकी स्क्रीन पर लिखा हुआ है। एक एक करके अगर हम इन कथनों पर विचार करें कि कौन सा जो है कि कथन सही है, तो हमें पता चलेगा कि जैसे इबोला में तेज बुखार आता है, इसमें भी आता है। और मैंने आपको बताया था इसमें बुखार काफ़ी तीव्र गति से आता है, इसकी वजह से क्या होता है, जो शरीर के अंदर की नसें हैं कई बार उनमें भी ब्लीडिंग होती है, अर्थात आंतरिक रक्तस्राव होता है, उल्टी आती है, पेट दर्द की समस्या भी आती है और मसूड़े से खून निकलने की भी समस्या देखी जाती है। तो इस तरह से ये जो सभी लक्षण हैं ये क्या हैं, आपके चपेरे वायरस के हैं। तो आपका फिर से आंसर होगा ए, अर्थात सभी जो लक्षण हैं वो सही लिखे हैं। अगला प्रश्न जो आपके स्क्रीन पर पुनः है वह है, चपेरे वायरस एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक निम्न में से किस तरीके से नहीं फैलता है, अर्थात एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक यह किस माध्यम से नहीं पहुंचेगा, ये आपको बताना है। पहला विकल्प है खून के द्वारा, दूसरा है सलाइवा के द्वारा, तीसरा है मूत्र के द्वारा, चौथा है श्वसन क्रिया के माध्यम से। अब आपको बताना है कि आखिर वो कौन सा तरीका है जिससे क्या होता है यह वायरस एक व्यक्ति से दूसरे वायरस व्यक्ति तक नहीं पहुंचता है। आंसर होगा इसका नो डाउट डी, चूंकि ये श्वसन क्रिया से नहीं फैलता है। जब तक कोई व्यक्ति इससे संक्रमित है तो संक्रमित व्यक्ति के शरीर से निकले हुए किसी फ्लूइड के संपर्क में जब तक वो नहीं आएगा तो तब तक क्या होगा, संक्रमित नहीं होगा। अर्थात जैसे कोरोना महामारी श्वसन के माध्यम से फैलती है, यह ऐसे नहीं फैलता। तो यह आपका इसका आंसर होगा डी। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं और वह है माइक्रोवेव हथियार से रिलेटेड। माइक्रोवेव हथियारों के संदर्भ में असत्य कथन का आपको चयन करना है। आपको पता ही है माइक्रोवेव हथियार क्या होते हैं। तो पहला है इसमें माइक्रोवेव विद्युत चुम्बकीय विकिरण का प्रयोग किया जाता है। दूसरा, यह कानों के जरिए सिर के अंदर एक शॉक वेव पैदा करते हैं। तीसरा, यह डायरेक्टेड एनर्जी वेपन की कैटेगरी में आते हैं। चौथा, अमेरिका का पोली डब्ल्यू बी वन इसी प्रकार का हथियार। अब आपको बताना है कि माइक्रोवेव हथियार जो कि हाल के समय में काफ़ी चर्चा में बने हुए थे, उसके संदर्भ में यह जो चार विकल्प दिए गए हैं उसमें से कौन सा गलत है। एक एक करके कथनों पर विचार करें तो इसमें माइक्रोवेव माइक्रोवेव विद्युत चुम्बकीय विकिरण का प्रयोग किया जाता है, बिल्कुल सही। आपको पता है कि ये जो विकिरण है एक प्रकार की एनर्जी है और यह एनर्जी के जब किसी व्यक्ति के कानों के माध्यम से सिर में पहुंचती है तो काफ़ी तीव्र गति का शॉक वेव पैदा करती है। तो इस तरह से यह जो दूसरा विकल्प है ये भी सही है। इस शॉक वेव की वजह से क्या होता है, आदमी एकदम ठहर से जाता है, काफ़ी जो है तीव्र गति का दर्द होता है, असहाय पीड़ा होती है और व्यक्ति एकदम ठहर सा जाता है, उसकी क्रियाएं बिल्कुल रुक जाती हैं। तो ये बिल्कुल सही है। ये डायरेक्टेड एनर्जी वेपन की कैटेगरी में भी आता है, बिल्कुल सही बात है। ये देखिए एक जो है कि हथियार है जो माइक्रोवेव जो है कि विकिरण छोड़ता है, तो इससे एनर्जी डायरेक्ट व्यक्ति तक पहुंच रही है। जैसे आपने लेजर टेक्नोलॉजी के हथियार जो सुने हैं, ठीक इसी तरह से जो माइक्रोवेव हथियार है ये भी क्या है, डायरेक्टेड एनर्जी कैटेगरी के में आते हैं। तो इस तरह से ए बी सी जो है कि तीनों विकल्प सही हो गए। तो नो डाउट जो है कि डी विकल्प ही गलत है। इसमें लिखा है कि अमेरिका का पॉली डब्ल्यू बी वन इसी प्रकार का हथियार है। जी नहीं, ये अमेरिका का नहीं है, चाइना का है। Poly B W V one यह जो है कि माइक्रोवेव हथियार है जो कि चाइना के का है। तो इस तरह से यह जो है आपका डी विकल्प क्या है, गलत है। तो आपका आंसर होगा डी। अगले प्रश्न पर हम विचार करते हैं जो कि मोसाद के विषय में है, और मोसाद के विषय में आपको असत्य कथन का चयन करना है। पहला विकल्प, इसकी स्थापना इजराइल के खिलाफ हो रही साजिश का पता लगाने और उसे रोकने के लिए हुई थी। दूसरा, मोसाद की का एक यूनिट किदोन है जो सिर्फ महिला जासूसों की यूनिट है। तीसरा, मोसाद के सबसे अच्छे जासूस किदोन का भाग बनते हैं। डी विकल्प है, मोसाद दुनिया के सबसे खतरनाक जहर और जैविक हथियार का निर्माण करता है। अब आपको बताना है कि इसमें से कौन सा कथन गलत लिखा गया है। तो एक एक करके अगर हम विचार करें तो इसकी स्थापना इजराइल के खिलाफ हो रही साजिश का पता लगाने और उसे रोकने के लिए हुआ था, बिल्कुल सही है। 1949 में इसकी स्थापना हुई थी और उद्देश्य यही था कि किसी भी प्रकार की साजिश, चाहे वो आंतरिक रूप में हो रही हो या बाहर के किसी देश में हो रही हो, उसका पता लगाकर उसे रोका जाए, उसे अंजाम ना तक ना पहुंचने दिया जाए, इसी के लिए मोसाद की स्थापना की गई थी। पहला विकल्प बिल्कुल सही है। मोसाद की एक यूनिट किदोन है, बिल्कुल सही है, जो सिर्फ महिला जासूसों की यूनिट है, गलत है। यह जो किदोन है इसका अर्थ होता है भाले की नोक, और ये इसमें क्या होता है, जो मोसाद के भी सबसे अच्छे प्रोफेशनल हैं उनको इसमें शामिल किया जाता है, अर्थात सबसे अच्छे कैटेगरी के जासूस इसमें रखे जाते हैं। लेकिन इसमें लिखा है सिर्फ महिला जासूस होता है, ये गलत है। इस तरह से आपका जो गलत विकल्प है वो बी है, यही आपका आंसर होगा। उसके बाद जो है कि मोसाद सबसे अच्छे जासूस की दोनों के भाग बनते हैं, इस तरह सही हो गया। डी, मोसाद दुनिया के सबसे खतरनाक जहर और जैविक हथियार का निर्माण करता है, बिल्कुल सही बात है। यह इस चीज़ में इसको महारत हासिल है कि कई बार इसने ऐसे जहर का प्रयोग किया है कि व्यक्ति को पता भी नहीं चलता कि उसको जहर दे दिया गया है और उसका कोई भी जो है कि विकल्प नहीं होता है, उसका कोई एंटीडोट नहीं होता जिससे बचाया जा सके। तो ये बिल्कुल सही है। तो इस तरह से हमें गलत विकल्प का चयन करना था, बी विकल्प हमारा गलत विकल्प होगा और आंसर भी। अगला प्रश्न जो आपकी स्क्रीन पर है वह है कि वर्ष 2019 का नोबेल पुरस्कार अभी अबी अहमद अली, यहाँ पर थोड़ा सा करेक्शन करिएगा, वर्ष 2019 का नोबेल पुरस्कार अबी अहमद अली को दिया गया था। वर्तमान समय में यह क्या है आपको बताना है। ये इरिट्रिया के पीएम हैं, इथोपिया के राष्ट्रपति हैं, या इथोपिया के पीएम हैं, या इरिट्रिया के राष्ट्रपति हैं, ये आपको बताना है। विकल्प बहुत इजी रखे गए हैं ताकि अगर थोड़ा सा भी आपने इस पर ध्यान दिया हो तो तुरंत ऑप्ट कर लें। ये प्रश्न आपका बिल्कुल भी गलत नहीं होना चाहिए, आपका आंसर होना चाहिए सी, इथोपिया के पीएम। आपको पता है कि इथोपिया इस समय एक तरह का सिविल वॉर की कंडीशन में प्रवेश कर रहा है और उसके पीछे का कारण ये है कि यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं और वहाँ पर जो एक दूसरा क्षेत्र है जिसको लेकर काफ़ी विवाद है और वहाँ पर कब्जे के लेकर और इरिट्रिया के साथ जो कॉन्फ्लिक्ट में एक नया उभार देखने को मिल रहा है इसके वजह से तो जिनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था उन्हीं के ऊपर अब आरोप लग रहे हैं हिंसा को बढ़ावा देने के। तो ये क्या है, इथोपिया के पीएम है। तो इस तरह से आपका आंसर होगा सी। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। विश्व प्रसिद्ध सबसे ऊंचाई पर स्थित नौकायन झील जिसका नाम है टिटिकाका निम्न में से किस क्षेत्र में है आपको बताना। देश नहीं पूछा गया है, क्षेत्र पूछा गया है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यह है एंडियन क्षेत्र, दूसरा है उप एंडियन क्षेत्र, तीसरा है लानोस क्षेत्र, चौथा है ग्रान चाको क्षेत्र। अब जब तक आपको इन सभी क्षेत्रों के विषय में जानकारी नहीं होगी तब तक आप इसको सही से ऑप्ट नहीं कर पाएंगे। लेकिन फिर भी I hope, चूँकि मैंने जब इस टॉपिक को कवर किया था तो मैंने आपको बताया था, तो आपके लिए तो इजी होगा, बिल्कुल भी कठिन मैं मान के नहीं चल रहा हूँ कि आपके लिए होगा। तो आप अगर आंसर इसमें ऑप्ट करते हैं एंडियन क्षेत्र, अर्थात जो पहला विकल्प है, तो आपने बिल्कुल सही ऑप्शन किया है। अर्थात यह जो है कि एंडियन क्षेत्र में स्थित है, उप एंडियन क्षेत्र में नहीं। एंडियन क्षेत्र पर ही क्या है, यह जो बोलीविया का क्षेत्र है उसमें है, और इसका जो जल है वह पेरू के साथ भी साझा होता है। तो इस तरह बिल्कुल सही है आपका ये विकल्प। बाकी उप एंडियन क्षेत्र का मतलब वह क्षेत्र है जो एंडीज पर्वत से लगा हुआ है। लानोस जो क्षेत्र है वह जो है कि एक घास वाला क्षेत्र है जो ब्राजील के पास सीमा के पास है। ग्रान चाको क्षेत्र थोड़ा सा दक्षिण की ओर है और ये क्या है, आखेट भूमि के रूप में जाना जाता है। I hope आप इसको हैंडल कर पाए होंगे। अगला प्रश्न है, हाल के समय में टिग्रे क्षेत्र चर्चा में बना हुआ था, इसका संबंध निम्न में से किस देश से है, ये आपको बताना है। इजी प्रश्न है, कठिन तो बिल्कुल भी नहीं कह सकते इसको। तो पहला विकल्प है आर्मेनिया, दूसरा है अजरबैजान, तीसरा है ग्रीस, चौथा है इनमें से कोई नहीं। अब आपको बताना है कि टिग्रे क्षेत्र कहाँ पे है। तो अगर आपने ए ऑप्ट किया है आर्मेनिया तो गलत किया है, बी ऑप्ट किया है तो भी गलत किया है, सी तो आप ऑप्ट नहीं ही करिए किए होंगे, लेकिन अगर कर लिए तो भी गलत है, क्योंकि इसका आंसर है डी, इनमें से कोई नहीं। दरअसल क्या है, टिग्रे क्षेत्र इथोपिया का क्षेत्र है जो इरिट्रिया की सीमा पर स्थित है, और यहीं पर क्या है, टिग्रे की जो सत्तारूढ़ पार्टी है, जो वहाँ की राज्य सरकार है, वह इथोपिया के प्राइम मिनिस्टर के साथ या वहाँ की सेना के साथ संघर्षरत है। और इसी के कारण मैंने बताया कि वहाँ के जो प्रधानमंत्री अबी अहमद अली हैं वह क्या है, विवादों के घेरे में आ गए। तो इस तरह से इसका आंसर होगा डी। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं जो कि बी एच ई एल अर्थात भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के संदर्भ में है। इस कंपनी के संदर्भ में आपको असत्य कथन का चयन करना है। बहुत इजी है आपके लिए तो, क्योंकि कंपनियां जैसी आगे बढ़ती हैं या जब भी कुछ खराब करती हैं तो आपके जहन में ज़रूरी बात आ जाती है। पहला है, यह कंपनी 1964 में अस्तित्व में आई, जो सार्वजनिक क्षेत्र की इंजीनियरिंग और विनिर्माण के क्षेत्र में कार्य करने वाली सबसे बड़ी कंपनी। दूसरा, यह कंपनी अपने उत्पाद भारत एवं विश्व के लगभग 64 कंट्रीज में बेचती है। सी, इसमें सरकार की हिस्सेदारी 83 प्रतिशत है। यह कंपनी अभी घाटे में चल रही है। डी, इसके रेवेन्यू का मुख्य स्रोत थर्मल पावर प्लांट है। अब आपको बताना है कि कौन सा कथन असत्य है और यह तो आपके लिए काफ़ी इजी होगा। एक एक करके अगर बात करें तो पहला जो है कि यह कंपनी 1964 में अस्तित्व में आई, बिल्कुल सही है, और इस सार्वजनिक क्षेत्र की इंजीनियरिंग और विनिर्माण के क्षेत्र में कार्य करने वाली सबसे बड़ी कंपनी, ये भी सही है। यह कंपनी अपने उत्पाद भारत और विश्व के लगभग 64 कंट्री में बेचती है, सही है। और ये तीसरा जो विकल्प है कि सरकार की इसकी इसमें जो हिस्सेदारी हुई 83% है, नहीं, इसमें 63% है, 63.17% इसकी हिस्सेदारी है, तो नियर अबाउट हम 63% कह सकते हैं इसकी हिस्सेदारी इसमें सरकार की है। और यह कंपनी अभी घाटे में चल रही है, ये भी सही है। तो इस तरह से सी जो विकल्प है ये इसमें क्या है कि देखिए ये कंपनी अभी घाटे में चल रही है तो ठीक है ये वाला भाग, लेकिन इसमें सरकार की हिस्सेदारी 83% ये गलत है, हमें चुनना असत्य कथन, यही हमारा ऑप्शन होगा। और इसका सही बात है, इसके रेवेन्यू का मुख्य स्रोत जो थर्मल पावर प्लांट है 80% अर्थात 80% इसके रेवेन्यू का सोर्स क्या है, थर्मल पावर प्लांट है। चूंकि थर्मल पावर प्लांट को इस समय कम महत्व दिया जा रहा है, इसके कारण ये घाटे में चल रही है। उसके बाद आसियान के संदर्भ में अब आपको असत्य कथन का चयन करना है। पहला, इसकी स्थापना 1967 में हुई थी। दूसरा, वर्तमान समय में इसके सदस्य देशों की संख्या 10 है। तीसरा विकल्प है, आसियान ने 4 राष्ट्रों के साथ एफटीए पर हस्ताक्षर किया है। डी, आरसीईपी आसियान के विस्तार का अगला चरण है। अब आपको बताना है कि आखिर कौन सा ऐसा कथन है जो कि गलत है। तो एक एक करके कथनों पर देखें तो इसकी स्थापना 1967 में हुई थी, बिल्कुल सही बात है, आसियान घोषणा पत्र या बैंकॉक घोषणा पत्र के माध्यम से हुई थी और वर्तमान समय में इसके सदस्य देशों की संख्या 10 है, ये भी सही है।
लिखा है तीसरा विकल्प कि आसियान ने चार राष्ट्रों के साथ एफटीए पर हस्ताक्षर किया है। नहीं, चार नहीं, छह राष्ट्रों के साथ। इसमें है भारत, चीन, कोरिया, जापान, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया। तो इस तरह से अगर यहाँ पर छह राष्ट्र होता तो ये बिल्कुल सही होता, लेकिन यहाँ पर चार राष्ट्र लिखे हैं तो इसमें दो राष्ट्र गायब कर दिए गए हैं, इसलिए सी विकल्प गलत है। और डी जो विकल्प है कि आरसीईपी आसियान के विस्तार का अगला चरण है, ये भी बिल्कुल सही है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं और वह आरसीईपी से ही जुड़ा हुआ है। आरसीईपी के संदर्भ में असत्य कथन का अब आपको चयन करना है, जैसे कि आपने आसियान के संदर्भ में किया। पहला, हाल ही में पंद्रह देशों ने इस पर हस्ताक्षर कर लिया है। दूसरा, इस, इसमें, इससे, इसमें भारत के अलावा आसियान के पांचों एफटीए एफटीए हस्ताक्षरकर्ता शामिल हो गए हैं। सी विकल्प है, आरसीईपी निर्माण की पहल 21वें आसियान शिखर सम्मेलन 2012 में हुई थी। डी विकल्प है, आरसीईपी मैक्सिको अमेरिका कनाडा व्यापारिक समझौते के बाद दूसरा सबसे बड़ा व्यापारिक समझौता है। अब आपको बताना है कि कौन सा विकल्प गलत है। आरसीईपी पर अगर आपने अच्छे से काम किया होगा तो ही आप इसको सही कर पाएंगे, लेकिन फिर भी आपके लिए तो ईजी होगा। तो देखें एक एक करके कथनों पर विचार। हाल ही में पंद्रह देशों ने इस पर हस्ताक्षर किया है, बिल्कुल सही है। दस आसियान के देश और बाकी भारत के अलावा जो पांच इसके एफटीए अर्थात फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हस्ताक्षरकर्ता देश हैं, उन्होंने इस पर समझौता किया है, बिल्कुल सही। इसमें भारत के अलावा आसियान के पांचों हस्ताक्षरकर्ता शामिल हो गए हैं, बिल्कुल सही है। पहला और दूसरा विकल्प सही हो गया। तीसरा विकल्प है कि आरसीईपी निर्माण की जो पहल है इक्कीसवें आसियान शिखर सम्मेलन 2012 में हुई थी, ये भी सही। तीसरा जो, चौथा जो विकल्प है आरसीईपी मैक्सिको अमेरिका कनाडा व्यापारिक समझौते के बाद दूसरा सबसे बड़ा व्यापारिक समझौता, नहीं गलत है। ये जो आरसीईपी है इसने क्या किया है, मैक्सिको अमेरिका कनाडा का जो व्यापारिक समझौता है, जो यूरोपीय यूनियन का समझौता है, उससे भी बड़ा समझौता ये हो गया। इसीलिए कहा जाता है कि विश्व का सबसे बड़ा यह व्यापारिक समझौता है जिसमें भारत शामिल नहीं हुआ। तो डी विकल्प क्या है, गलत है, यही आपका आंसर होगा। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं और वह है डीएचएफएल के संदर्भ में आपको निम्न कथनों पर पहले विचार करना है, फिर ऑप्शन का चयन करना है। पहला कि यह एक एनबीएफसी है जिसकी स्थापना 1984 में हुई थी। दूसरा, इस कंपनी पर पंचानवे हजार करोड़ रुपए की देनदारी है। तीसरा कथन, आरबीआई ने आर सुब्रमण्यम कुमार को इसका प्रशासक नियुक्त किया था। उपयुक्त कथनों में से असत्य कथनों के कूट का आपको चयन करना, ये बताना है कि कौन से कथन जो है कि असत्य हैं। पहला विकल्प है कोई नहीं, बी विकल्प है एक और दो, सी विकल्प है केवल तीन और डी है केवल दो। तो आपके लिए इजी प्रश्न है, मुझे नहीं लगता भी कठिन होगा। डीएचएफएल पे हम लोगों ने ठीक से बात की था, विस्तार से बात किया था। तो अगर आप देखें कि एक एक करके कथनों विचार करें तो इसकी स्थापना 1984 में हुई थी और यह एनबीएफसी है जो हाउसिंग फाइनेंस के क्षेत्र में जो है कि लोन देती है, सही बात है।
ये कंपनी इस समय डिफॉल्टर है, इसको बेचने का प्रयास किया जा रहा है और पंचानवे हज़ार करोड़ रुपए की देनदारी इसके ऊपर है, ये भी सही है। और आरबीआई ने जब क्या किया इस पर लगाम लगाने के लिए, इसके जो देनदार हैं उनको पैसा उसका वापस करवाने के लिए इंसॉल्वेंसी की प्रक्रिया प्रारंभ करने के लिए जो है कि आर सुब्रमण्यम कुमार को इसका प्रशासक नियुक्त किया था, ये भी सही है। तो इस तरह तो तीनों विकल्प जब सही हैं तो हमारा आंसर क्या होगा, कोई नहीं, अर्थात इसमें कोई भी असत्य कथन नहीं है, सभी कथन सत्य हैं, इसलिए आंसर होगा ए। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं और वो है महाजन समिति के संबंध में। ये आपको बताना है महाजन समिति का संबंध निम्न में से किससे। पहला है पश्चिमी घाट से, दूसरा है कर्नाटका महाराष्ट्र विवाद से, तीसरा है कोविड नाइन्टीन से और चौथा है पूर्वोत्तर शांति प्रक्रिया से। यह जो है कि अच्छा प्रश्न है, छोटा प्रश्न है, लेकिन कभी भी आपसे पूछा जा सकता है। तो इसका अगर सही आंसर आपने ऑप्ट किया है बी तो बिल्कुल सही है। महाराष्ट्र कर्नाटका का जो विवाद है, जो बेलगांव का विवाद है, उससे जुड़ा हुआ है और मैंने आपको बताया था कि दशकों से इस मामला चला आ रहा है, इसका कोई समाधान नहीं निकल पाया। तो इसका जो आंसर होगा बी होगा, बाकी जो विकल्प हैं वो सही नहीं है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं जो कि सिक्स जी प्रायोगिक उपग्रह या सैटेलाइट के संदर्भ में आपको निम्न कथनों पर विचार करना है। और यह पहला कथन है, इसे चीन द्वारा लॉन्ग मार्च सिक्स कैरियर रॉकेट के माध्यम से छोड़ा गया। दूसरा कथन, इसके साथ बारह और उपग्रहों को छोड़ा गया था। तीसरा कथन, इसका वजन सत्रह सत्तर किलोग्राम है। चौथा, इसे ताइयुआन उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र से छोड़ा गया। अब आपको बताना है उपयुक्त कथनों में से असत्य कथन या कथनों के कूट का चयन करना। कथनों को ही ध्यान से देखिए, फिर ऑप्शन में आपको दिखा देता हूँ। एक एक करके हम कथनों पर अगर विचार करें तो हमें पता चलेगा इसे चीन द्वारा लॉन्ग मार्च सिक्स रॉकेट कैरियर के माध्यम से छोड़ा गया, बिल्कुल सही है। इसके साथ बारह और उपग्रहों को छोड़ा गया, ये भी सही है। इसका वजन सत्तर किलोग्राम है, सही है। और इसे ताइवान उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र से छोड़ा गया, बिल्कुल सही है। असत्य कथन का चयन करना था, कोई भी कथन असत्य नहीं है। दरअसल हम जब तक अभी फाइव जी को भी साकार रूप धारण नहीं कर सके हैं, हर जगह नहीं फैला सके हैं, ऐसे में जो है कि चीन ने एक कदम आगे बढ़ाते हुए सिक्स जी जनरेशन का जो प्रैक्टिकली जो उपग्रह है, प्रायोगिक उपग्रह है, उसको लॉन्च किया है। उद्देश्य है कि 2030 तक क्या करना है, सिक्स जी को भी लाना है। तो इसके तरह यह किया गया है और इसमें जो है कि अन्य देशों के भी उपग्रहों को छोड़ा गया। तेरह उपग्रह छोड़े गए थे, तो एक सिक्स जी वाला था और बारह अन्य उपग्रह थे। इसका जो वजन था वो सत्तर किलोग्राम था और इसको ताइवान उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र से छोड़ा गया। तो असत्य कथन इसमें एक भी नहीं होगा, इसलिए आंसर है हमारा ए। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं जो कि लोनार झील के संदर्भ में है। लोनार झील के संदर्भ में आपको असत्य कथन का चयन करना है। पहला, यह बेसाल्ट चट्टानों से निर्मित दक्कन पठार में है।
दूसरा, लोनार झील लोनार वन्य जीव अभ्यारण्य का हिस्सा है। तीसरा, यह महाराष्ट्र का चौथा रामसर साइट्स है। और डी, इसे राष्ट्रीय भू विरासत स्थल का दर्जा प्राप्त है। अब आपको बताना है कि इसमें से कौन सा ऐसा कथन है जो असत्य है। इजी प्रश्न है, अगर थोड़ा सा भी आपने रामसर साइट्स और जो है कि लोनार झील में हुए अपडेट को आपने समझा है तो। पहला है कि ये बेसाल्ट चट्टानों से निर्मित दक्कन पठार में है, बिल्कुल सही। दूसरा, लोनार झील लोनार वन्यजीव अभ्यारण्य का हिस्सा है, ये भी सही है। तीसरा जो विकल्प है कि महाराष्ट्र का चौथा रामसर साइट है, नहीं, यह दूसरा रामसर साइट्स है। पहला जो है नंदूर मधमेश्वर पक्षी अभ्यारण्य पहला रामसर साइट्स था और दूसरा जो बन गया यह है लोनार झील। तो इस तरह से जो आपका सी विकल्प है ये क्या है, गलत है। इसमें लिखा है चौथा जबकि दूसरा है, तो इस तरह से गलत हुआ। बाकी सही बात है, लोनार झील की अपनी जो उसका आकार है, जो वो संरचना है, उसको राष्ट्रीय भू विरासत स्थल का दर्जा दिया गया है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं जो कि रामसर साइट से ही है कि विषय में आपको असत्य कथन कौन सा है ये आपको बताना है। तो देखिए, इस सूची में शामिल साइट्स को आर्थिक अनुदान प्राप्त होता है। दूसरा, भारत ने रामसर समझौते को 1982 में ही अपना लिया था। तीसरा, रामसर साइट्स के लिए रामसर समझौता ईरान के रामसर में हुआ था जो कैस्पियन सागर के उत्तरी किनारे पर स्थित है। डी विकल्प, मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड का संबंध रामसर समझौते से है, भारत की दो अर्धभूमियां इसमें शामिल हैं। अब आपको बताना है ये जो कथन आपको दिख रहे हैं इसमें से कौन सा कथन गलत है और वही गलत कथन ही क्या है आपका आंसर है। तो देखें कि इस सूची में शामिल साइट्स को आर्थिक अनुदान प्राप्त होता है, बिल्कुल प्राप्त होता है। भारत ने 1982 में ही इसमें शामिल हो गया, ये भी बिल्कुल सही है। आपको पता है 1971 में जो है कि ईरान के रामसर शहर में समझौता हुआ था और ये जो रामसर शहर है ये कैस्पियन सागर के उत्तरी किनारे पर नहीं है। कैस्पियन सागर की आपको लोकेशन याद हो तो इसके दक्षिणी किनारे पर है। तो ये बहुत बड़ा मिस्टेक था जिसको अगर थोड़ा सा आपका मैपिंग पर कमांड होता तो आप आंसर को पकड़ लेते। तो इस तरह से सी जो विकल्प है गलत है और सही बात है मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड का संबंध इससे है। भारत की दो आर्द्रभूमियाँ केवलादेव और जो है कि लोकटक झील इसमें जो मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड है इसमें शामिल है। तो इस तरह से आपका जो गलत ऑप्शन है वो सी था, वही आपका आंसर था। अगला प्रश्न जो है कि टिस्टा डा कुन्हा के संदर्भ में आपको असत्य कथन का चयन करना है। अब आपको पता होगा क्या आफत है। पहला, यह अटलांटिक महासागर में कई छोटे द्वीप छोटे द्वीपों का समूह है। दूसरा, यह लंदन से 6000 मील दूर दक्षिणी अटलांटिक महासागर में स्थित है। तीसरा है, इसे ब्रिटेन द्वारा संरक्षित समुद्री रिजर्व घोषित किया गया है। डी, यह द्वीप मानव जनसंख्या रहित क्षेत्र है, लेकिन पर्यटन की वजह से यहाँ की जैव विविधता को नुकसान हो रहा है। अब आपको बताना है कि कौन सा कथन जो है कि गलत है। एक एक करके बात करें तो यह अटलांटिक महासागर में कई छोटे द्वीपों का समूह है, बिल्कुल सही है। यह लंदन से 6000 मील दूर दक्षिणी अटलांटिक महासागर में स्थित है, बिल्कुल सही है। अगर आप इसकी लोकेशन देखना चाहते हैं तो अफ्रीका महाद्वीप और जो है कि आपका दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के मध्य में अगर आप देखेंगे तो वह दक्षिणी अटलांटिक महासागर का क्षेत्र है। वहाँ पर कई द्वीपों का समूह है जिनको हम तिस्टा द कुन्हा के नाम से जानते हैं। और यहाँ का क्षेत्रों पर ये जो द्वीप हैं इस पर जो है कि ब्रिटेन का अधिकार है, तो इसीलिए ब्रिटेन द्वारा इस क्षेत्र को समुद्री रिजर्व घोषित किया गया। तो ए बी सी तीनों विकल्प सही हो गए। गलत कौन सा हुआ? चौथा गलत इस वजह से इस पर लिखा है कि यह द्वीप मानव जनसंख्या रहित नहीं, ऐसा नहीं है, वहाँ पर लोग रहते हैं, कम लोग रहते हैं, 300 लोग रहते हैं लगभग, तो उसके वजह से। लेकिन हाँ ये सही बात है कि वहाँ पर्यटन की वजह से और वहाँ पर जो फिशिंग के कार्य होते हैं, साथ ही साथ वहाँ पे जो टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए जो कंपनियाँ हैं वो जो कार्य करती हैं उससे जैव विविधता को नुकसान होता है, ये बिल्कुल सही है। लेकिन ये गलत है कि वहाँ जन मानव जनसंख्या रहित क्षेत्र, मानव जनसंख्या रहती है तभी तो क्या होगा, टूरिज्म को बढ़ावा दिया जाएगा। तो इस तरह से डी विकल्प क्या है, गलत है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं जो कि आपके स्क्रीन पर है और वह है आत्मनिर्भर भारत के संदर्भ में आपको बताना है। आत्मनिर्भर भारत के तीसरे चरण के विषय में आपको असत्य कथन का चयन कर देना है, यही आपका लास्ट प्रश्न होगा। हाल ही में घोषित तीसरा चरण आत्मनिर्भर भारत अभियान का आखिरी चरण है। दूसरा, दो करोड़ रुपए से कम की आवासीय इकाइयों को सर्कल दर से कम कीमत पर बेचने पर आयकर छूट का प्रावधान किया गया है। तीसरा विकल्प है, इसके तहत पीएम आवास योजना के लिए अस्सी हजार करोड़ रुपए की घोषणा की गई। डी है, फर्टिलाइजर सब्सिडी की भी घोषणा की गई। अब आपको बताना है कौन सा गलत है। आपके लिए इजी होना चाहिए, कठिन तो नहीं होना चाहिए। एक एक करके अगर देखें कि हाल ही में घोषित तीसरा चरण आत्मनिर्भर भारत का अभियान का आखिरी चरण है, बिल्कुल सही बात है। और इसमें यह भी कहा गया है कि दो करोड़ रुपए से कम आवासीय इकाइयों को अगर सर्कल दर पर खरीद बिक्री होती है तो आयकर छूट का प्रावधान किया गया, बिल्कुल सही है। पीएम आवास योजना के लिए अस्सी हज़ार करोड़ नहीं, अट्ठारह हज़ार करोड़ रुपए दिए गए, तो अस्सी हज़ार करोड़ रुपये बहुत ज़्यादा हो जाएगा, है ना। दो लाख पैंसठ हज़ार करोड़ समथिंग का पूरा पैकेज था, तो इसमें पीएम आवास योजना को इतना महत्व नहीं दिया गया है। हाँ ये जरूर है फर्टिलाइजर सब्सिडी को लगभग पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए दिया गया, सही बात है, लेकिन जो सी विकल्प है वो क्या है, गलत है। I hope आपने सभी प्रश्नों का सही आंसर दिया होगा। कमेंट बॉक्स में आप खुला हुआ है, आप बता सकते हैं कितने प्रश्न आपके सही रहे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.